हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एग्रिकल्चर आल जलोसन देश निखिल कुमार आज का जो टॉपिक है आल रिवुलूशन इन एग्रिकल्चर जितने भी क्रांती हैं आज हम इस बीडियो के माध्यम से जानेंगे और उनके पिता का उना इसको भी इसी बीडियो में जानेंगे इसके अलामा उसका जो संबंध है रिलेटेड उसका हम फिगर भी दिखाएंगे आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से और यह हमारा यूटूब जैनल है एग्रिकल्चर आल सलोसन के नाम से और आवर टेलिग्राम चैनल एज सेम यूटूब चैनल ने तो हमारा जो टे कि अधरम जाधे हैं जो फ़र्श्टि रिवोलूशन है ग्रिन्र रिय होलोचन इसके जो फादर है पिता ज्यम्या और इसका जो संबंध है green revolution का related food grains production यानी आनाज वाले जो भी फसन है cereals food यानी खाने वाला जो है उससे green revolution का संबंध है यहाँ पर आप figure देखी रहे हैं green revolution in india second जो है white revolution या operation flood इसको दूसरे नाम से जानते है operation flood इसके जो father है पिता डाक्टर वर्गीश कूरियन और इसका जो संबंध है related milk या dairy production milk या dairy production यहाँ पर आप figure देखी रहे हैं यह दोध है वह यहाँ पर यह dairy है third जो है blue revolution नेली क्रांती फादर है इसके डाक्टर अरुन कृष्णन और डाक्टर हीरालाल चौधरी यह दो हैं दोनों नों मिलकर इस पर काम किया था और इसका जो relation related fish production मचली उत्पादन यहाँ पर आप दोनों तरफ figure देखी रहे हैं fourth जो है golden revolution इसके फादर है निर्फाख तुतेज इसका जो relation है related horticulture development यह होनी भी मतलब यह दोनों का संबंद है इससे यहाँ पर आप horticulture से related fruits का figure देख रहे हैं और यहाँ पर यह हनी है इससे आपका doubts clear हो जाएगा और फिफ्थ नंबर पे है silver revolution इसके father है इंदिरा गाधी जो कि प्रधानमंत्री रह चुकी है इसका relation जो है related एक्स या poultry production अंडा जो अंडा होता है उसके उत्पादन में व्रिद्धी के लिए और पॉल्टरी में व्रिद्धी के लिए यह क्रांती चलाई गई थी सिल्वर रिवलुशन इसक्स नंबर पे है एलो रिवलुशन पीली क्रांती इसके फादर है सेम पीट्रोडा इसका related जो है ओयल सीड प्रोडक्शन इडीवल आल जिसको कहते हैं खाने वाला तेल उसके लिए यहां फिस सर्सों का फीगर देख रहे हैं फसले सर्सों का इसमें तमाम है तिल मुंग फली श्वयावीं यह सब सर्सों और सीड प्रोडक्शन के लिए यह बढ़ावा के लिए एलो रिवलोशन को लाया गया था और सेवन्थ नंबर पे हैं पिंक रिवलोशन इसके फादर है दुर्गेश्ट पटेल जी और इसका जो रिलेटड है ओनियन या फार्माश्यूटिकल या प्राउन प्रोडक्शन यहां पर यह ओनियन का फिगर है और यहां पर यह कुछ दवाई होगा जो फार्माश्यूटिकल में आता है इत नंबर पे हैं ब्राउन रिवलुशन इसके फादर है हीरालाल चोधरी इसका जो संबंध है रिलेटर लेडर इन व्रेकेट नॉन कंवेंशनल या कोकावा प्रोडक्शन यह हमारा लेडर का जो वस्तुमें बनती है या कपड़ा या जोता चपल जो भी है यह लेडर का प्रोडक्ट है और यहां पर यह कोकावा है कोकावा नाइन्थ नंबर पर है रेडर रिवलुशन इसके फादर है 20 साल दिवारे इसका जो संबंध है रिलेटर मीट या टोमाइटो प्रोडक्शन मेलनी जो रेडर रिवलुशन था इसमें मीट और टोमाइटो को उत्पादन के लिए यह लाया गया था यहां पर यह मीट का फिगर है और यहां पर यह टोमाइटो का इससे आपका डाउट सारे क्लियर हो जाएंगे तेंथ नंबर पर है इवर ग्रीन रिवलुशन इसके फादर है डाक्टर यह में श्वामिनाथन इसका जो संबंध है रिलेटेड प्रोवीजन ऑफ रिक्वार्ड फूर्ड स्थौिशन एड इन्वार्मेंटल स्कूर्टीों तों फूचर जनडरेशनि फ्यूचर जनरेशन को देखते हुए duel मेंट को सिक्यूर करना है और जो भी requirement food का है उसको हम पूरा करेंगे इसलिए इवर ग्रीन revolution लाया गया था 11th नंबर पर है rainbow revolution इसका जो संबन्ध है related all round growth in the production of food grains, edible oils, fruits and vegetables, animals and fishes इसका rainbow revolution का यह अर्थ है इसमें सभी सभी का overall है इसमें यहाँ पर कुछ अलग से दे दिया गया है इसमें serial number है यह revolution और इसका संबन्ध related black revolution का जो संबन्ध है petroleum production से है round revolution का जो संबन्ध है potato production से grey revolution, fertilizer production, golden fiber revolution, jute production, silver fiber revolution, cotton production हम उमीद करते हैं कि आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगया थाइक्स वर वाचिं इस वीडियो लाक्षे और शब्सक्राइब इस वीडियो और चैनल तेक्रेर